Best camera settings for iPhone. अगर आपके पास भी चाहे कोई सा भी iphone हो जिसमें आप जो है बेस्ट कैमरा सेटिंग करना चाहते हो, जैसे कि मेरी तरह यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे मैं आपको फ़ोटो से लेके वीडियोस तक यहाँ पे बेस्ट सेटिंग बताऊंगा। अगर आपके पास भी चाहे कोई सा भी iphone हो जिसमें आप जो है कैमरा का इस्तेमाल करते हो, फ़ोटोज़ वीडियोस निकालते हो, ऐसे में मैं आपको बेस्ट कैमरा सेटिंग्स बताने वाला हूँ, जिसके लिए आपको जो है कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं है, जो कि आपके पास जो iphone में कैमरा ऐप है उसमें ही आपको थोड़ा सेटिंग्स कर लेना है। जो भी सेटिंग्स है सब कुछ आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। आपके पास iphone है तो यहाँ पे देखो आपके मोबाइल के iphone में सेटिंग्स का ऑप्शन रहेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब देखो क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके से स्क्रॉल डाउन करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है। यहाँ पे आपको कैमरा का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आप देखो यहाँ पे आपका कैमरा का ऑप्शन यहाँ पे इस तरीके से आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना होगा, सिंपल है, आपको यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे इस वीडियो के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे देखो वीडियो के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपका ये वीडियो का यहाँ पे जो है सेवन ट्वेंटी पी या फिर वन एट्टी पी पे रहेगा। तो सिंपल आपको जो यहाँ पे इस वीडियो के ऑप्शन को फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे आपको रख देना है। जिसके बाद देखो ये सेटिंग करने के बाद आपकी जो वीडियो का जो क्वालिटी है ना, इसमें सिक्सटी एफ पी एस सेट जो जाएगा और यहाँ पे फोर के में आपकी क्वालिटी आ जाएगी वीडियोग्राफी में। तो ये वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए ये सेटिंग्स है, इसमें आपको जो है four K two eight sixty F P S आपको रख देना है। उसके बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ये वाला शो पल फॉर्मेट्स, इसको यहाँ से आपको टर्न ऑन कर देना है। इसको टर्न ऑन करने के बाद आपकी वीडियो का जो यहाँ पे टेलीविज़न वीडियो फॉर्मेट है यहाँ पे बहुत ही अच्छा यूरोप, अफ्रीका, एशिया जैसा साउथ, यहाँ पे जो उनका जो पल्स होता है यहाँ पे आपको टेलीविज़न आपको ये देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको शो पल फॉर्मेट्स को ऑन रखना है। तो यहाँ पे ऑन रखने के बाद यहाँ पे आप नीचे देख सकते हो, आपको यहाँ पे क्या करना होगा, उसके बाद आपको यहाँ से बैक करना है। और उसके बाद यहाँ पे देखो रिकॉर्ड स्लो मोशन, अगर आप स्लो मोशन वीडियोस निकालते हो तो उसके लिए भी आप यहाँ पे जो है यहाँ पे इसके ऊपर सेट करके रख दो one eighty P H D at two forty F P S. उसके बाद आपको देखो यहाँ से बैक करना है, ये स्लो मोशन के लिए भी सेटिंग्स है। उसके बाद आपको यहाँ पे प्रीसीव सेटिंग्स में जाना है और ये कैमरा मोड अगर आपका ये ऑफ है तो इसको यहाँ से टर्न ऑन कर देना है। और यहाँ पे अगर आपका ये लाइव फोटो ऑन है तो इसको यहाँ से बंद कर दो, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक करना है। अब बैक करने के बाद देखो यहाँ पे इस तरीके से एक ऑप्शन रहेगा आपके यहाँ पे iphone के मोबाइल में, ठीक है। आपको ये वाला जो ऑप्शन है ग्रीट वाला, यहाँ पे इसको ऑन करना है। अभी यहाँ पे मैं ये भी बताऊंगा इसको हमने क्यों ऑन किया है। उसके बाद देखो यहाँ पे ये ऑटो एच डी आर रहेगा, इसको ऑफ कर देना है। और यहाँ पे आपको नॉर्मल फोटो क्लिप्स रहेगा। तो यहाँ पे अगर ये आपका ऑटो एच डी आर option देखने को मिलता है तो सिंपली इसको यहाँ से टर्न ऑन कर दो। टर्न ऑन करने के बाद अभी आपको नेक्स्ट स्टेप क्या करना होगा, अभी यहाँ से आपको बैक करना है। अभी यहाँ पे मैं दिखाता हूँ मेरे यहाँ पे वीडियो क्वालिटी और फोटो क्वालिटी। यहाँ पे देखो अभी हमारा कितना अच्छा फोटोस आ रहा है। यहाँ पे देखो मैं आपको एक बार से फोटोज़ निकाल के कुछ दिखा देता हूँ।
तो देखो यहाँ पे मैंने कुछ फ़ोटोज़ निकाला है और देखो आपको आपको फ़ोटोज़ निकालते समय यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऊपर की तरफ, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक करोगे देखो यहाँ पे इस तरीके से आपको एक फ़िल्टर का देखने को मिलता है iphone में। देखो इसमें आपको जो है कलर्स को जो आप चेंज कर सकते हो, जो चाहे उस कलर में फ़ोटोज़ को निकाल सकते हो। तो ये आपको जो है यहाँ पे ऊपर ही देखने को मिल जाएगा, जिसमें आप जो अपने फ़ोटोज़ की क्वालिटी को जो है उसका कलर को जो है चेंज कर सकते हो और ये क्वालिटी काम करता है। उसके बाद यहाँ पे वीडियोस के ऑप्शन पे क्लिक करो तो देखो यहाँ पे ऊपर हमने यहाँ पे फोर के सिक्सटी एफ एस पे कर लिया है, जिससे आपकी वीडियो क्वालिटी का जो मूवमेंट जो है यहाँ पे अच्छे तरीके से हो जाएगा। एक बार मैं आपको यहाँ पे छोटी सी एक वीडियो को रिकॉर्ड करके दिखा देता हूँ, कितना मस्त लग रहा है, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। उसके बाद देखो यहाँ पे हमने जो वीडियोस निकाला है, ये देखो फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे हमने निकाला है कि काफ़ी बढ़िया इसमें क्वालिटी आती है। ये भी आप सेटिंग कर लो अपने iphone में। और मैंने जो फोटो निकाला है इसका यहाँ पे क्वालिटी देख सकते हो कितना अच्छा है, डिटेल्स में है। तो इस तरीके से iphone के अंदर आपको ये जो बेस्ट सेटिंग्स मैंने आपको बताई है कैमरा के लिए काफ़ी बढ़िया है। आपके पास चाहे कोई सा भी iphone हो तो ये सेटिंग्स करके आप जो है फोटोज़ या फिर वीडियोस निकाल के देख लो, काफ़ी अच्छा आपका आ जाएगा। Thanks for watching the video.